हेलो गाइज वेल्कम बेक तो मैं चैनल मैं नेम इस पूजा पिंजानी इन दिस इनेक्स पोएम और चेप्टर टू अ काइट येस अ काइट काइट मींज पतन बच्चे सब को पता है बच्चों की पतन क्या होती है सबने उडाया भी होगा राइट तो हम अभी पढ़ेंगे क काइट की पोएम on the board you can see poem में बहुत सारे hard words रहते हैं right तो मैंने सब के meanings बोड पे दे दिये हैं कुछ Hindi में कुछ English में बहुत ही easy language में please you can try to copy all the meanings download my video so you can get properly the description of the poem how bright on the blue is the kite when it's new हम काइट उडाते हैं उपर उडाते हैं yes और हम कौन सी काइट लेते हैं always new काइट लेते हैं तो यह जब पतंग उड़ती है तो कितनी bright लगती है when it's new जब वो new रहती है तो एकदम bright लगती है कहा on the blue मतलब sky में sky में the new पतंग रहती है बहुत bright लगती है with a dive and a dip it snaps its tail dive dive means plunk gotha yes with a dive and a dip dip means bend it snaps its tail snap break suddenly tail means tail means what yes जो जहां से पतंग शिरुवाद हुई है वो उसका थ्रेड उसका धागा yes that is said so with a dive and a dip it snaps its tail means kite के साथ क्या कह रहता है plunk dive means वो गोता जब हम उपर उड़ाते हैं तो जब गोता मारते हैं वो dip होता है means bend होता है पतंग bend होता है it snaps its tail snaps means वो suddenly break हो जाता है उपर उड़ाते हैं हम लोग बहुत bright sky में it looks very bright in a blue sky जब उड़ाते हैं हम लोग उपर अगर उसको कोई गोता मार दिया कुछ पत्थर मार दिया कोई बीच में आ गया करते हैं हम लोग अगर ऐसा कुछ होता है तो वो bend हो जाता है काई और अचानक से टूठ जाता है tail से then source like a ship with only a sail source means rises like a ship with only a sail sail means door door से हम लोग उसको उड़ाते रहते हैं उपर then source like a ship ship की तरह वो उपर उड़ते रहता है उड़ते रहता है as over tides of winds its rights, tide means rises and fall of sea जब लहरे आती है as over tides of winds its rights बलब जैसे ही लहरे आती है बोड़ते रहते हैं उपर लहरे आती है तो winds its rights climbs to the crest of gust and pulls, crest means top, climbs to the crest means उपर top पर वो जाता है एकदम उपर top तक हम लोग पहुचाने की कोशिश करते हैं काईट को उपर जाता है of a gust, gust means stormy wind means जब बहुत तेज हवा का जोका आता है and pulls, move forward और वो आगे चलते जाता है जैसे हवा आती है तो ही पतंग उड़ता है तो और उपर चलते जाता है then seems to rest as wind's fall जैसे ही हवा कम होती है वो पतंग दिरे दिरे नीचे आने लगता है when string goes slack you wind sits back जैसे ही string loose होती है जो हमारा धागा loose होते जाता है जैसे ही वो धागा means string loose होने लगता है goes slack means become loose जब वो loose होता है you wind its back means हम लोग पीछे कीचने लगते है जैसे ही अगर हमको पता चलता है कि हमारा मांजा कटने वाला है बोलते हैं तो हम लोग उसको पीछे कीचने लगते है roll it back and run until a new breeze blow और हम लोग इधर उधर दोरते रहते हैं जब तक और हवा ज्यादा आए gentle wind ठीके मन्द हवा means slow हवा और जैसे ही आती जाए हम लोग इधर उधर भागते रहते हैं and its wings fly wings means and its wings fly wings means body of kite ये जो पंक रहते हैं वो उड़ते रहते हैं जब पूरी हवा भर जाती है जैसे हवा आ जाती है तो पंक उड़ने लगते हैं ना ये फिर क्या है and its wings fill मलब पूरी हवा भर जाती है पंको में and up it goes फिर और वो उपर जाने लगता है how bright on the blue is a kite when it's new जब काइट new रहता है तो कितना bright लगता है स्काय में बटर रेग रेगर तेंग यू नेवर विल सी मींस कोई रफ चीज अगर दिख गई रफ मींस पूरा फट कोई फटी हुई चीज आपको कोई दिख गई when it flaps on a string मतलब वो फटफड आती रहती है अगर बीच में कुछ चीज आजाती है जब से ही पतंग उपर उड़ता है तो वो पतंग पूरी फटफड आने लगती है in the top of a tree, tree के उपर वो फटफड आने लगती है yes guys you understood the poem? friends this poem here some hard words are actually given but it's very easy and interesting poem just एक पतंग के बारे में काइट के बारे में बताया गया है जब काइट new रहती है तो sky में बहुत blue लगती है उपर जाती है तो जैसे हवा आती है तो ही हम लोग पतंग उड़ा पाते हैं अच्छे से हवा आए जब तक हम इधर उदर घूमते रहते हैं अगर बीच में कुछ rough चीजे आ गई तो वो फड़फड आने लगती है इसी को बोलते हैं काइट ऐसे हम सबने काइट चलाई है हम सबने पतंग उड़ाया है तो it's very interesting poem guys if you have any difficulty in this poem regarding any question and answers और any problem please comment me in the comment section I'll try to solve all your problems please like and subscribe my channel so you can get everyday update with a new lesson thank you